ये फ्रेंड्स, वेल्कम टो फ़न्फूडी, आज हम बनाने जा रहे हैं ट्राइकलर पनीर पेस्ट्री, ट्राइकलर पनीर पेस्ट्री एक बहुत अच्छा स्टार्टर है, जो सभी को बहुत पसंद आता है, और स्पेशली बच्चों को, तो आएए देखते हैं, इसे हम कैसे बनाते हैं, सबसे पहले मैंने ली है, छे ब्रेड, इन ब्रेड के स्लाइसिस को मैं कटोरी की हल्प से सर्कल्स में काट लोगी, तो एक ब्रेड लोगी, उसके उपर एक कोई भी कटोरी, जो भी आपके घर में अविलेबल हूँ, उसको हम यूज करके, एक सर्कल काट लेंग हम सर्कल्स काट लेंगे, तो हमने छे ब्रेड से राउंड सर्कल्स बना लिया है, इन छे ब्रेड से हम दो पनीर पेस्ट्री बनाएंगे, और साथी में हम चार पनीर स्लाइसिस का भी यूज करेंगे, तो इन पनीर स्लाइसिस को मैंने सेम कटोरी लेके काटा है, तो हमें प पतले-पतले पनीड के स्लाइसिस चाहिए, साथ ही में हमें चाहिए होगी ग्रीन चटनी और केचप, तो आईए देखते हैं कैसे बनाएंगे, सबसे पहले एक ब्रेड के स्लाइस पे हम थोड़ी सी ग्रीन चटनी को स्प्रेड कर देंगे, उसके उपर हम लगाएंगे एक पनीर का स्लाइस और साथ ही में एक पिंच सॉल्ट हमिज़ पे डालेंगे, एक पिंच रेड चिली, नेक्स्ट ब्रेड के स्लाइस पे हम लगाएंगे टमेटो कैचप, और इस ब्रेड को हम पनीर के साइड पे लगा देंगे, अब इसके उपर के साइड पे हम लगाएंगे फिर से हरी चटनी, फिर से हम एक पनीर का स्लाइस रखेंगे, हम नमक और मिर्च भी पे स्प्रिंकल करेंगे, और इस ब्रेड स्लाइस पे फिर से हम लगाएंगे रेड चटनी, अगर आप यह सोच रहे हैं कि जो ब्रेड के साइड उसका आप क्या करें, तो आप ब्रेड के स्लाइस को थोड़ा सा टोस्ट करके, उसे मिक्सर में मैश कर सकते हैं, और उससे आप ब्रेड क्रम्स बना सकत जिसको हम बहुत सारे स्टार्टर्स में यूज कर सकते हैं, तो अब हमारी एक पेस्ट्री तयार है, इसी तरीके से हम दूसरी पेस्ट्री भी बना लेंगे, तो अब हमारी दोनों पनीर पेस्ट्री रेडी हैं, को अब हम बेसन में कोट करके फ्राइ करेंगे, या आप चाहें तो तवे पे इसे कम ओयल में भी आप सेख सकते हैं पर आज हम फ्राइ करने जा रहे हैं तो क्युंकि हमें बेसन में इसे कोट करना है तो आइए हम पहले इसका बैटर बना लेते हैं तो एक बोल में मैंने लिया है लगभग एक कप बेसन उसके अंदर में डाल रहे हो थोड़ा सा नमक और इसके अंदर अब हम थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर इसका एक बैटर बनाएंगे पर याद रखे बैटर जो है बहुत पतला नहीं होना चाहिए अब हमारा बैटर रड़ी है आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी हम इसे एजली पोर कर पाने पर यह बहुत जादा पतला नहीं है तो हमारा बैटर रड़ी है हमारी पनीर पेस्ट्री रड़ी है हमने ओइल को भी गरम करने रख दिया था तो वो भी अब अच्छे से गरम हो गया है अब हम अपनी पेस्ट्री को पेसन में कोट करते जाएंगे और उसे फ्राय करते जाएंगे तो यहाँ पर मैं अच्छे से इसके अंदर अपनी पेस्ट्री को बेसन में कोट करूँगी और उसे अराम से हमें ओईल में डाल देना है और इसे अब हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है अब हमारी एक साइड पक गईया और हमने इसे फ्लिप कर दिया है और दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे तो अब हमारी दोनों पनीर पेस्ट्री रेडी हैं यह हमने आप किचिन टावल पे निकाल दिया है अब मैं आपको इसका एक स्लाइस का इसमें ग्रीन चटनी वाइट पनीर का और रेड केचप का बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन लग रहा है तो आपनी से बनाई है और अपने एक्स्पिनेंसिस हमारे साथ शेयर कीजिए ऐसी और रेसिपीस के लिए हमारे चैनल पर सब्सक्राइब जरूं करें अगली पर मि झाल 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 झाल